नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे शब्द ज्ञान यूट्यूब चैनल में दिल की गहराइयों से अभिनंदन है। दोस्तों, मैं ज्योतिषाचार्य पंडित राजगुरु शर्मा आप सभी को करता हूं हृदय से नमस्कार। दोस्तों, आज हम बताने जा रहे हैं कि वो चार कौन सी वस्तुएं हैं जो सबसे ज़्यादा पवित्र मानी जाती हैं, स्वच्छ मानी जाती हैं। तो दोस्तों, वो चार वस्तुएं कौन सी हैं हम विस्तार से बताएंगे। आप इस ऑडियो वीडियो में अंत तक बने रहें ताकि आपको पूरा राशिफल यानी कि पूरी भविष्यवाणी यानी कि वो चार वस्तुएं कौन सी हैं जो सबसे ज़्यादा पवित्र मानी जाती है आपकी समझ में आ जाए। लेकिन दोस्तों, इससे पहले हम आप लोगों को बता देना चाहते हैं, यदि अभी तक किसी भाई बहन ने हमारे शब्द ज्ञान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि आपको हमारी आने वाली नई नई ज्ञानवर्धक ऑडियो वीडियो समय समय पर देखने के लिए मिलती रहे। दोस्तों, अगर किसी को अपनी हस्तक रेखा या मस्तक रेखा या जन्म कुंडली दिखवानी है तो वो हमें हमारे व्हाट्सएप नंबर पर अपनी डिटेल भेज सकता है, लेकिन इसकी आपको 500 फीस भी जमा करनी होगी। और राशियों के बारे में जो व्यक्ति जानकारी लेना चाहता है तो हम राशियों के बारे में, वर्तमान ग्रह के बारे में निःशुल्क बताते हैं रोजाना नाइट में 9 बजे से 11 बजे तक। लेकिन इससे पहले आपको हमारे शब्द ज्ञान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। तो दोस्तों, अब हम बताने जा रहे हैं सभी माता बहनों को और अपने भाई बंधुओं को कि वो चार वस्तुएं कौन सी हैं जो सबसे ज़्यादा पवित्र मानी जाती है। तो दोस्तों, विस्तार से सुने। सबसे पहली जो पवित्र वस्तु है वो धरती के गर्भ से निकलने वाला जल स्वस्थ होता है और पवित्र होता है। दूसरा, पतिव्रता नारी पवित्र मानी जाती है। तीसरा, कल्याण करने वाला राजा पवित्र माना जाता है। और चौथा, संतुष्ट रहने वाला ब्राह्मण पवित्र माना जाता है। यानी कि जो ब्राह्मण को दक्षिणा मिल जाए, यदि वो उसमें संतुष्ट रहता है तो वो पवित्र माना जाता है। कुल मिलाकर ये चार वस्तुएं सबसे ज़्यादा पवित्र मानी जाती है। दोस्तों, अगर किसी की समझ में मेरी ऑडियो वीडियो नहीं आई हो तो वो हमें कॉल कर सकता है। और जिस किसी भाई बहन को हमारी ऑडियो वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर भेजें। मैं ज्योतिषाचार्य पंडित राजगुरु शर्मा अपनी वाणी को विराम देते हुए आप सभी को करता हूँ नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।